ਸਵਾਗਤ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦੋਸਤ ਕੁਲਦੀਪ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ Student visa ਦੀ, ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ Canada ਦੀ, ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਏ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਫਰੈਸ਼ਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜਨਵਰੀ ਇਨਟੇਕ ਦੇ ਲਈ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਖਾਸ ਰ- ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੋਅ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਰਹੇਗਾ। Western Overseas ਤੋਂ Pardeep Balyan ਜੀ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰ ਲਈਏ। ਪ੍ਰਦੀਪ ਸਰ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ।
थैंक you ji, thank you.
Canada ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਫੇਅਰ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਇੱਕ ਫੇਅਰਸ ਦੀ ਲੜੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਫੇਅਰ ਦਾ ਕਰਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸੋਰੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਕਰਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੇਅਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਸੀ? ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਕੀ ਸਵਾਲ ਸੀ ਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਏ ਸੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਲਮ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ?
देखिए सर, एज you know कि भी आज हमारा करनाल ऑफिस में सेमिनार चल रहा है और सुबह दस बजे स्टार्ट हो चुका था। तकरीबन पंद्रह सोलह एसपीपी कॉलेज और नॉन एसपीपी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस यहाँ पे हैं जो कि बच्चों को ऑन स्पॉट एडमिशन दे रहे हैं। और जो रिस्पांस की अगर बात करें तो रियली सबको पता ही है कि Canada आज के डेट में बूम पे है।
ਜੀ
तो तकरीबन तकरीबन साढ़े तीन सौ चार सौ बच्चों से तो मैं खुद मिल के आया हूँ। तो ये मतलब रियली मतलब इस टाइप के जो हम फेयर करते हैं वो बच्चों के लिए बड़े फ्रूटफुल रहते हैं। बड़ा बच्चों का प्यार मिल रहा है और इसमें मोस्टली बच्चे वो आ रहे हैं जो फ्रेश केस हैं, या कुछ बच्चे ऐसे भी आ रहे हैं जो रिजेक्ट हो चुके हैं किसी न किसी कारण से, किसी एजेंट्स की गलती के कारण से या स्टूडेंट की खुद की गलती के कारण से।
ਜੀ
तो उन सबको बच्चों को हम असेस करके स्टूडेंट्स को बेनिफिट देने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप भी आज शाम के चार पाँच चार बजे तक ये फेयर चलेगा। अगर आप भी नियर बाई हैं तो आप इस फेयर में आ सकते हैं, आप अपनी ऑन स्पॉट असेसमेंट करा सकते हैं और अपना क्या नाम है यूनिवर्सिटी और कॉलेज के बारे में पता कर सकते हैं। प्लस में अगर रिफ्यूज़ल अगर आया है तो आप डेफिनेटली अपनी फ़ाइल असेस करा सकते हैं। अगर आज आपके पास टाइम नहीं है तो कल दिन थर्सडे का दिन है और आप मेरे कुरुक्षेत्र ऑफिस में आ सकते हैं। तो सतारह तारीख को हम कुरुक्षेत्र में होंगे, दिन थर्सडे होगा, सुबह दस बजे से लेकर शाम के चार बजे तक। यहाँ भी आप ऑन स्पॉट असेसमेंट करा सकते हैं। इसके अलावा अठारह तारीख दिन शुक्रवार हम अम्बाला ऑफिस में होंगे सुबह दस से लेकर चार बजे तक। और उन्नीस तारीख को दिन शनिवार चंडीगढ़ ऑफिस सेक्टर थर्टी फाइव सी में ये ऑन स्पॉट असेसमेंट और एडमिशन फेयर चल रहा है Canada का, जिसमें तकरीबन तकरीबन पंद्रह सोलह यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के डेलीगेट्स वहाँ पे हैं। आप अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके प्लस में अपने पेरेंट्स के साथ लेके मिल सकते हैं और पता कर सकते हैं आप किस यूनिवर्सिटीज़ में जा सकते हैं, किस कॉलेज में जा सकते हैं, क्या कितनी सीटें अभी बची हुई हैं और रिफ्यूज़ल्स अगर आपका आया है तो उसके रीजंस क्या रहे हैं, वो सारी चीज़ें, या फर्दर किस कोर्स में आप जा सकते हैं, वो सारा का सारा यहाँ पे असेस आप करा सकते हैं।
ਜੀ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਬੱਚਾ Canada ਦੇ ਲਈ ਸੋਚਦਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਲੈਵਲ ਨੇ ਜਾਂ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਕਿਹੜੀਆਂ-ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ?
देखिए, सबसे पहले जैसे एसपीपी का जो रूल है कि बच्चे के 50 परसेंट मार्क्स होने चाहिए, लेकिन 50 परसेंट आज की डेट में एक बिलो एवरेज बच्चे को माना जाता है।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਜੀ
तो एक तो सबसे पहले एकेडमिक, और एकेडमिक में भी ये देखा जाता है कि मेजर सब्जेक्ट्स और उसमें कितनी परसेंटेज है।
ਹੂੰ ਜੀ
दूसरा आपका आइल्स का score six band no less than five point five. तीसरा आपका रिलेवेंट कोर्स, कोर्स आपके जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं उसमें किस सब्जेक्ट्स में आपकी स्ट्रेंथ है उस हिसाब से आगे रिलेवेंट कोर्स बच्चे को देना चाहिए।
ਜੀ
और इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात है कॉलेज, कॉलेज कहाँ पे है, और आपकी फैमिलीज़ की जो इनकम है, मतलब जो मंथली सालाना इनकम है, जो एनुअल इनकम है, वो सारी चीज़ें काउंट करके ही एक बच्चे की अच्छे तरीके से फाइल बनती है।
ਹੂੰ ਜੀ।
तो जिसमें कोर्स सिलेक्शन, आपका एजेंट्स का सिलेक्शन भी कहीं ना कहीं स्टूडेंट के लिए मैटर करता है। इसके अलावा आपके आइल्स और इसके अलावा आपकी फंडिंग में, फंडिंग में जैसे Canada में फंडिंग नहीं जाती है, लेकिन एनुअल इनकम बहुत मैटर करती है, क्योंकि एक बच्चे का तेरह चौदह लाख रुपए सालाना खर्चा है, तो पेरेंट्स की इनकम कितनी है, तो पेरेंट्स की इनकम उसके प्रोफेशन के हिसाब से उनकी आईटीआर और तहसीलदार इनकम सर्टिफिकेट से पता लगती है।
ਜੀ।
तो ये सारी चीज़ें हम काउंट करते हैं और यही एक रीज़न है कि हम शुरू से इन चीज़ों को काउंट करके चलते हैं, तो हमारा सक्सेस रेट बहुत अच्छा रहता है।
ਹੂੰ ਹੂੰ। ਜੀ, ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਜਦੋਂ ਆਇਲਸ ਦਾ ਸਕੋਰ ਘੱਟ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਦੁਬਾਰਾ ਆਇਲਸ ਦਾ ਟੈਸਟ ਦੇ ਕੇ। ਕਈ ਵਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਘੱਟ ਗਈ ਬੱਚੇ ਦੀ, ਜਿਵੇਂ ਪਲੱਸ 2 ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਘੱਟ ਗਈ ਜਾਂ ਮੈਥ ਵਿੱਚੋਂ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਘੱਟ ਗਈ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੇ ਲਈ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਆਪਸ਼ਨ ਬਣਦੀ ਹੈ?
देखिए सर, जैसे कि इस इंटेक्स में रिजेक्शंस रही हैं बच्चों की, तो कहीं ना कहीं मैं तो शुरू से ही बोलता आया हूँ कि अगर आपके पास टाइम है तो आप इम्प्रूवमेंट के पेपर ज़रूर भरिए, अगर टाइम नहीं है तो फिर आप अपना अप्लाई करिए।
ਹੂੰ
तो अगर आपकी परसेंटेज जैसे मैथ में आपके नंबर कम है तो कोर्स ऐसा लो जिसमें मैथ की रिक्वायरमेंट कम है, या इस तरह से अगर अकेडमिक रिकॉर्ड में अकेडमिक आपका थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आप आइल्स को स्ट्रॉन्ग करके आप अपना वीज़ा सक्सेस रेट हाई कर सकते हो।
ਹੂੰ।
तो यही हो सकता है अगर आपका आइल्स स्कोर भी कम है और इधर से अकेडमिक भी कम है तो visa chances will be less कम रहेंगे। तो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं।
ਜੀ ਜੀ।
अगर आपका अकेडमिक कम रहा है नो प्रॉब्लम, आप मतलब ब्रेक इवन पॉइंट से ऊपर होने चाहिए, फिफ्टी परसेंट एंड अबव होने चाहिए। एसपीपी में अगर आप फॉल करते हैं तो और आइल्स में स्कोर अच्छा लेते हैं तो वीज़ा लग सकता है।
ਜੀ, ਸੋ Canada ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਫੇਅਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਵਾਂ, ਅੱਜ ਕਰਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਫੇਅਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ Western Overseas ਦਾ ਕਰਨਾਲ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ 5 ਵਜੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ, Canada ਸੰਬੰਧੀ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਕਰਾਈ ਜਾ ਸਕਦੀ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਲ੍ਹ 17 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕੁਰੂਕਸ਼ੇਤਰ, 18 ਨੂੰ ਅੰਬਾਲਾ ਤੇ 19 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜਿਹੜੇ Western Overseas ਦੇ ਇਹ ਦਫ਼ਤਰ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ Canada ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਫੇਅਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਕਾਲਜਸ ਮੌਜੂਦ ਰਹਿਣਗੇ, Student Visa ਐਕਸਪਰਟ ਜਿਹੜੇ ਫਾਈਲਿੰਗ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਰਹੇਗੀ ਨਾਲ ਪ੍ਰਦੀਪ ਜੀ ਖੁਦ ਇਹਨਾਂ ਸੈਮੀਨਾਰਸ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ। ਸੋ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਕੋਈ ਵਧੇਰੇ ਚੀਜ਼ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਨੰਬਰ ਫਲੈਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਸ ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਾਣ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋ ਬੱਚਾ ਅੱਜ Canada ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਪਲਾਈ ਕਰਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਸਤੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ। rejecion ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਆਈ ਜਿਹੜੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਮੈਚ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਸੀ ਜਾਂ ਐਲੀਜੀਬਲ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਅਪਲਾਈ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ। ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੀ ਹਾਲ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਜਾਂ ਹੁਣ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਠੱਲ ਪਏਗੀ?
देखिए कुलदीप जी, हमारे जो इंडियंस हैं ना, वो एक चीज़ के पीछे लगते हैं तो जब तक वो फेल नहीं हो जाती तब तक उसको मतलब पेलते रहते हैं।
ਹੂੰ।
वही काम हो रहा है कि हर एक बच्चा Canada जा रहा है, हर एक कंसल्टेंट या एजेंट्स Canada भेज रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये मैटर करता है।
ਜੀ।
बहुत अच्छा स्मूथली चल रहा है, लेकिन जब से कुछ अनएथिकल प्रैक्टिस करने वाले बंदे, जो मतलब गलत काम करने वाले बंदे इस फील्ड में आए हैं, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं गंद पड़ा हुआ है।
ਜੀ।
तो अगर यही चीज़ चलती रही तो आने वाले टाइम में एम्बेसी मतलब और भी स्ट्रिक्ट हो सकती है।
डरने वाली बात नहीं है उन स्टूडेंट्स के लिए जो जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं, जिनकी परसेंटेज अच्छी है। तो बस आपने एक एजेंट सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है आपके लिए, और एक आपका कोर्स सिलेक्शन और एक टाइम पर आपकी फ़ाइल लगनी है। तीन चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। और हर एक वो बच्चा जो जेन्युइन है, हर एक वो बच्चा जो जिनकी प्रोफाइल मैच करती है, six band no less than five point five है, उनको डरने की ज़रूरत नहीं है, उनके वीज़े आएंगे। बहुत से ऐसे भी बच्चे हैं जिनके जो बहुत अच्छी प्रोफाइल थी उनके rejecion आए हैं, वो एक बार मिल सकते हैं, फेयर में भी मिल सकते हैं और फेयर के बाद भी मिल सकते हैं। अगर आप दोबारा फाइल लगाना चाहते हैं तो चांसेस हैं वीज़ा निकल सकते हैं, क्योंकि अभी पीछे जो rejections रहे हैं उनका एक रीज़न ये भी रहा है क्योंकि लास्ट में आके एम्बेसी के ऊपर ऊपर बर्डन बहुत ज़्यादा है, काम करने वाले बंदे वही हैं लेकिन फाइलें दस गुना ज़्यादा हैं, तो कहीं ना कहीं उन्होंने बड़ी स्पीड से इन केसों को निपटाया, तो उस चक्कर में कहीं ना कहीं अच्छे बच्चों के भी वीज़ा रिजेक्ट हुए हैं।
ਜੀ। ਹੂੰ ਹੂੰ।
बट डरने वाली बात नहीं है, नेक्स्ट इनटेक के लिए आप फाइल लगाइए, बट उससे पहले कंसल्टेंट सिलेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। अच्छा कंसल्टेंट हो और आपकी फ़ाइल को अच्छे तरीके से देख के अगर वो लगाता है तो डेफिनेटली चांसेस बनते हैं कि आपके दोबारा वीज़ा निकलेगा।
ਜੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਇੱਕੋ ਰੀਜਨ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂ ਇੱਕੋ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ rejecion ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਅ, ਕ- ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਬੋਰਡ ਹੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਲੈ ਲਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ।
<clears throat> देखिए सर, अभी ऐसा नहीं है Canada में, लेकिन हाँ कुछ अच्छी प्रोफाइल्स भी आज की डेट में मार्केट में सुनने को मिल रहे हैं कि rejections आ रही हैं या आई हैं, तो उसके पीछे रीज़न यही है कि बच्चा ओंटारियो या ब्रिटिश कोलंबिया ही भाग रहा है।
ਹੂੰ।
ठीक है, मैं बहुत शुरू से ही, बहुत पहले से ही ये चीज़ें बताता आ रहा हूँ कि आपका course selection, agent selection, college selection, province selection और टाइमिंग, किस टाइम आप फाइल लगाते हो, बहुत मैटर करती है। एक छोटी सी टिप्स देना चाहूँगा, अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी है, रिजेक्ट हुई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप दोबारा फाइल फाइल लगाइए, आपका वीज़ा आएगा। और कोशिश करिए भीड़ से थोड़ा सा हट के जाइए, जहाँ पे बच्चे कम गए हैं, जिस प्रोविंस में बच्चे कम गए हैं उधर आप जाओगे डेफिनेटली वीज़ा चांसेस हाई रहेगा। आज की डेट में वीज़ा ऑफिसर क्या देख रहा है, हर एक बच्चा ओंटारियो जा रहा है, हर एक बच्चा क्या नाम है ब्रिटिश कोलंबिया जा रहा है।
ਜੀ। ਹੂੰ ਹੂੰ।
तो कुछ और भी हैं जो आप एक्सप्लोर कर सकते हो प्रोविंस जहाँ पे आपका करियर बन सकता है, उन प्रोविंस की तरफ देखिए, डेफिनेटली Canada आपका वेट कर रहा है, वीज़ा आएगा आपका।
ਜੀ, ਸੋ ਕਾਫੀ ਟੈਕਨੀਕਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀਜ਼ਾ ਆਉਣ ਪਿੱਛੇ ਜਾਂ ਇੱਕ ਵੀਜ਼ਾ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਣ ਪਿੱਛੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪ੍ਰਦੀਪ ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਨੰਬਰ ਫਲੈਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। Western Overseas 172 ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਜ਼ਰੀਏ ਜੁੜ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇਨਬਾਕਸ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਮੈਸੇਜ ਛੱਡ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। 2-3 ਮਿੰਟ ਦਾ ਸਮਾਂ ਬਚਿਆ, Canada ਵਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਬਾਰੇ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਅ, ਜਨਵਰੀ ਇਨਟੇਕ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਨੂੰ welcome ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅ, ਕੀ ਰਹੇਗਾ ਜੇ ਚੇਂਜਸ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਸਟ੍ਰਿਕਟਨੈਸ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਰਹੇਗਾ?
देखिए, जैन इनटेक के लिए हम हार्डवर्क कर रहे हैं और जैसे कि आपने पहले भी अनाउंस किया, मैं दोबारा अनाउंस करना चाहूँगा कि हम Canada एजुकेशन फेयर कर रहे हैं जिसमें पंद्रह सोलह यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस एसपीपी के और यूनिवर्सिटीज़ साथ में हैं, वो आ रही हैं, तो जिसमें आप जा सकते हैं, ऑन स्पॉट असेसमेंट करा के एडमिशन ले सकते हैं, fifty percent application fee waive off भी ले सकते हैं, जिसमें आज के दिन सोलह तारीख दिन बुधवार करनाल ऑफिस में हम हैं दस बजे से लेकर पाँच चार बजे तक। सतारह तारीख दिन थर्सडे कुरुक्षेत्र ऑफिस में है सेमिनार हो रहा है होगा। और अठारह तारीख बुध शुक्रवार के दिन हम अम्बाला ऑफिस में सेमिनार कर रहे हैं। और उन्नीस तारीख दिन शनिवार चंडीगढ़ ऑफिस में Canada एजुकेशन फेयर हो रहा है, जिसमें वक्री वक्री यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ऑन स्पॉट एडमिशन लेके आप अपना अपनी फाइल टाइम पे लगा सकते हैं। दूसरी आपकी बात पे जाऊं तो आज की डेट में अगर आपको जो हम असेसमेंट कर रहे हैं वो इसी चीज़ को देख के कि भी आपकी परसेंटेज को देख के, आपके कोर्सेज को देख के, इन सब चीज़ों को देख के ही हम एक बच्चे की प्रोफाइल उठा रहे हैं।
ਜੀ
तो होप सो कि आपका वीज़ा निकलेगा। और उसके लिए अगेन मैं बोलना चाहूँगा, एक अच्छा कंसल्टेंट होना ज़रूरी है जो आपकी प्रोफाइल के साथ खिलवाड़ ना करे।
ਜੀ। ਸੋ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਦਾ ਕਾਫੀ ਰੋਲ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ, ਹਾਂ ਉਸ ਸਦਕਾ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸੁਪਨਾ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦਾ ਉਹ ਪੂਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਚੰਗਾ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਵੀਜ਼ਾ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਹੈ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਕੋਈ ਖਾਸ ਮੈਸੇਜ ਜਾਂ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋ, ਅੱਧਾ ਕੁ ਮਿੰਟ ਦਾ ਸਮਾਂ ਬਚਿਆ।
देखिए सर, मैं Canada के बारे में ही बात करना चाहूँगा इस टाइम पे कि अगर आप Canada जाना चाहते हैं जैन इनटेक के लिए थोड़ा सा ध्यान से फाइल लगाइए। और उन स्टूडेंट्स के लिए ज़रूर बोलना चाहूँगा जो इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, प्लीज़ वो इम्प्रूवमेंट ज़रूर करिए। अगर आपकी परसेंटेज कम है तो go for the improvement first. IELTS में स्कोर कम है, पाँच बैंड है, साढ़े पाँच बैंड है, सिक्स बैंड है, एक में फाइव बैंड है, मत लगाइए फाइल। आप कोशिश करिए कि आप आइल्स इंप्रूव कर लीजिए। अगर आप साढ़े पाँच बैंड ले सकते हैं तो आप सिक्स भी ले सकते हैं। अगर आपके सिक्स आए हैं, किसी में पाँच आए हैं, तो six no less than five point five भी ले सकते हैं।
ਸੋ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਧੰਨਵਾਦ ਸਰ। ਸਮਾਂ ਖਤਮ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਚਰਚਾ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਵਧਾ ਸਕਾਂਗੇ।
जी, thank you.
ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਪ੍ਰਦੀਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦੇਵਾਂਗੇ, Student Visa ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ।